नमस्कार दोस्तों, देखिए मित्रों, अभी जो रीट एसएसटी के जो यूनिट वाइज test series चल रही है अभी ऐप पर, उसमें आज 27 दिसंबर को जो रीट एसएसटी की फोर्थ यूनिट है उसका था पेपर सुबह 10 बजे और फिर 2 बजे। तो उसमें जो है सभी विद्यार्थियों का जो स्कोर है वो क्या है, कौन सा बेस्ट स्कोर है, यानी कितने स्कोर को हम सही मान सकते हैं कि इतने से ऊपर आए तो आपके सही स्कोर हैं। और जो ऊपर के टॉप 20-25 विद्यार्थी हैं उनके सबके नाम बताएंगे आपको, तो पूरे वीडियो को अच्छे से देखिएगा। और जिन विद्यार्थियों ने ज्वाइन नहीं किया है वो ज्वाइन कर सकते हैं। और अभी देखिएगा थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक जो है अभी Rajasthan GK का कोर्स 999 में कर रखा है और बाल विकास और शिक्षा शास्त्र का कोर्स है वो अभी 699 में कर रखा है 31 दिसंबर तक। तो कोई विद्यार्थी लेना चाहे तो वो ले सकता है, क्योंकि रीट में Rajasthan GK पूरा ऐड होने वाला है और बाल विकास है ही पूरा मेन, तो ये पूरा जो है डिटेल में चल रहा है वहां पे। तो अभी हम बात करते हैं, यहाँ जो फोल्डर है ये वाला, तो इसमें पेपर था ये 8 टेस्ट पेपर हो गए, सातवां और आठवां। तो ये फोर्थ यूनिट का पेपर 7 और पेपर 8 ये थे आज 27 दिसंबर को। नेक्स्ट पेपर जो होगा वो पांचवी यूनिट का होगा 3 जनवरी को। आपको शेड्यूल मैंने बता रखा है सारा, आपने सेव कर रखा होगा। ये देखिएगा, ये यूनिट का टेस्ट पेपर था भारतीय संविधान और लोकतंत्र, उद्देशिका, मूल अधिकार और मूल कर्तव्य, धर्म निरपेक्षता और सामाजिक न्याय। हालांकि देखिए धर्म निरपेक्षता और सामाजिक न्याय है ये कोई अलग से ऐसा नहीं है, दरअसल इन्हीं में जो आप पढ़ते हैं वो ही ये चीज निकल करके आती है। तो इसमें कोई टॉपिक ऐसा नहीं है कि बहुत सारे थे। और जो मैंने 100 क्वेश्चन का आज टेस्ट पेपर हो गया आपका, मॉर्निंग में 50 और सेकंड 2 बजे 50 क्वेश्चन का, तो आपका जो पेपर भी देखिए इन्हीं में से ही बनेगा। अब अगर क्वेश्चन और उसमें बनाएंगे तो वो क्वेश्चन रिपीट ही होंगे, क्योंकि वो ही क्वेश्चन बनेंगे। अब उद्देशिका, मूल अधिकार, मूल कर्तव्य, तो इनमें से 100 क्वेश्चन बहुत होते हैं, उन्हीं में से आपके क्वेश्चन आएगा। अगर एग्जाम में भी आएगा तो लगभग 5 क्वेश्चन आपके इस यूनिट में से हैं। कुछ यूनिट ऐसी है जिनमें से आप पूरे में से पूरे नंबर बहुत आराम से खींच सकते हो। जैसे जो पहले वाली यूनिट थी थर्ड यूनिट, इसमें बहुत सारे टॉपिक हैं और क्वेश्चन का रेशो वही लगभग 5 के आसपास रेशो रहेगा। लेकिन ये यूनिट में कोई टॉपिक बहुत ज्यादा भी नहीं है और आप पूरे 5 में से 5 क्वेश्चन इसमें सही कर सकते हो। तो उद्देशिका, मूल अधिकार और मूल कर्तव्य, धर्मनिरपेक्षता, सामाजिक न्याय। अब देखिए 3 जनवरी को जो है संडे को, जो नेक्स्ट संडे आएगा उस दिन इसका पेपर होगा फिफ्थ यूनिट का। संसद, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद, सुप्रीम कोर्ट, राज्य सरकार, पंचायती राज और नगरीय स्वशासन। तो इसमें टॉपिक शानदार हैं।
तो इसका टेस्ट पेपर लिया जाएगा। अब देखिए बात करते हैं कि आज के जो दोनों पेपर थे उनमें कितना स्कोर आपका सही होता। तो पहली बात तो ये कि सत्तर परसेंट से ऊपर जिनके भी नंबर हैं वो सब बहुत अच्छे नंबर हैं, क्योंकि इतने नंबर आपके इनमें आने चाहिए थे। और अब बात करते हैं कि वहां रीट में आपके कितने नंबर आते, यही पेपर आता तो, तो लगभग आप चार से पांच परसेंट जो नंबर है वो जितने आपके आए हैं उसमें आप प्लस और कर दीजिए, क्योंकि एक तो वहां नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, वो यहाँ पे थी। और थोड़ा सा इस प्रकार से देखें तो चार पांच परसेंट आप उसमें एक्स्ट्रा और कर दीजिए, तो लमसम आपका जो रिजल्ट है वो यही रहता अगर आज आपका पेपर होता तो। क्योंकि जो रीट का एग्जाम होगा तो उसमें इससे ज्यादा कोई मुश्किल पेपर नहीं आ सकता। और यही जो रीट का जो स्तर होता है, रीट में जिस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो उसके हिसाब से देखा जाए आप उसमें चार पांच परसेंट एक्स्ट्रा नंबर और जोड़ लीजिए अपने। तो अब जो टॉप बीस पच्चीस विद्यार्थी हैं जो उनके हम बारे में जो है आपको बताएंगे नंबर वगैरह। सबसे पहले हैं सुदर्शन सिंह, ये फर्स्ट स्थान है, सौ में से इनके नंबर है 94.68, ये फर्स्ट रैंक है इनकी। सेकंड स्थान पे अब इनके भी नंबर सेम ही है, यहां तक नंबर सेम है, हालांकि रैंक तो एक दो तीन चार के हिसाब से बन गई है, क्योंकि नंबर जैसे आते हैं तो उस हिसाब से ये रैंक अपने आप बनती है। तो ये सब फर्स्ट ही हैं, ये सभी फर्स्ट हैं। ये सेकंड पे बजरंग लाल बिश्नोई जी हैं, अभिषेक राव, परवेश, तो ये चारों ही फर्स्ट हैं। इसके बाद में है कविता, आपके हैं बानवे पॉइंट अड़सठ, Pooja Sharma ninety two point zero two, Sharmila ninety two point zero two और संदीप कुमारी 92.02। यहां तक सबके 92.02 हैं सभी के। तो ये सब जो है इनकी आप तीसरी रैंक जो है वो इसमें मान लीजिए। यहां तो ये तो चलो दो चार पांच नंबर वाइज वैसे आ गया लिखा हुआ। इन सब का जो है वो कौन सा स्थान रहा है, तीसरा स्थान रहा है सबका। पूजा शर्मा, शर्मिला, संदीप कुमारी, मोनिका, मीना चौधरी, पुष्पा बिश्नोई, माया कंवर, तो इन सब के 92.02 हैं। मानवेंद्र कुमार यादव, श्यामा शर्मा, नेहा शर्मा, भीमराज कुमावत, केदार चौधरी, रामलाल। रामलाल जी का नाम जो है ये दरअसल वो बाल विकास में उनमें विद्यार्थी नाम से परिचित होंगे। वहां कोई भी मैं अगर उदाहरण देता हूं तो रामलाल नाम लेता हूं।
रामलाल, पूजा गुजर, यहाँ तक जो है वह 92.02 है। तो इन सब का जो है वो कौन सी रैंक बनी है? तीसरी रैंक बनी है। तो लगभग टॉप 20 के आसपास हो गए होंगे। गुड़िया इक्यानवे पॉइंट चौंतीस, अलका विजय और सुमन, साक्षी, गरिमा शर्मा, प्रियंका, सुभाष सेन। तो ये लगभग जो है 26 विद्यार्थी आसपास हो गए इतने। तो सबके और आज वाले पेपर में इतने नंबर आ सकते हैं, तो इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं है। किसी को लग रहा हो कि इतने नंबर आ जाएं तो बिल्कुल आज वाले में आ सकते हैं, क्योंकि आपके जो टॉपिक हैं वो है भी इसमें कोई ऐसे नहीं है, बहुत सारे टॉपिक थे। उद्देश्य का मूल अधिकार मूल कर्तव्य, और बाकी जो दो टॉपिक भी है वो भी इन्हीं में से ही जो क्वेश्चन बनेगा वो इन्हीं में से मैटर है। तो सभी का बहुत अच्छा स्कोर है और इसी प्रकार से आप प्रयास करते रहिए। आप मान के चलिए जितने नंबर आज आपके आए हैं लगभग उसी प्रकार के नंबर दो चार परसेंट आप एक्स्ट्रा और जोड़ दीजिए जितने आपके नंबर आए हैं, तो वो नंबर आपका स्कोर वहां रहता अगर आज पेपर होता तो। अब सेकंड पेपर के बारे में हम बात करते हैं। तो ये जो आज का दूसरा पेपर था सेकंड पेपर, यानी वैसे अगर कुल संख्या में देखा जाए तो अब तक यूनिट वाइज पेपर का ये आठवें नंबर का पेपर था। तो इसमें भी आपका वही है, लगभग सत्तर परसेंट से जिनके ऊपर हैं वो सबके बहुत अच्छे नंबर हैं। और मैं फिर से आपको बता रहा हूं कि ये जो सौ क्वेश्चन मैंने आपको दिए हैं इसमें अब यही रिपीट होके आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनेगा, क्योंकि इनसे ज्यादा अब इनमें से क्वेश्चन नहीं बनेगा। मैं भी अगर बनाऊंगा कि इन्हीं में से और क्वेश्चन बनाऊं तो यही अब रिपीट होना शुरू हो जाएंगे किसी ना किसी रूप में। तो आप इनको अच्छे से कर लीजिएगा, आपका ये वाली यूनिट वैसे ही अच्छे से हो जाएगी। दिलीप कुमार डूडी, देखिए यहां पर जो फर्स्ट स्थान है वो दिलीप कुमार डूडी का है 95.34, मंजू मीना 94.68 और नेहा शर्मा 92.68। तो सेकंड पेपर में ये रहे हैं टॉप थ्री स्टूडेंट। फिर तो ये हो गए दिलीप कुमार डूडी, मंजू मीना, नेहा शर्मा। नेक्स्ट है ये प्रियंका 92.02। अब कईयों के 92.02 हैं। अरमान खान, मीना चौधरी, दीपिका, माही। इनके बाद है झूमर झूमर, ये है 92.02, सुधा 92.02। तो यहां तक जो है वो सबके 92.02 हैं। इनके बाद है संजू कुमारी, तो ये 90.68, पारिक तो 90.02, सरस्वती सिद्ध 90.02, सुशीला लाखरन 90.02, पंकज यादव 90.02, यहां तक 90.02 है संजू। तो सभी का बहुत अच्छा स्कोर रहा है इसमें।
तो पंकज यादव, संजू शर्मिला 89.36 और पुष्पा, लक्ष्मी, शारदा, भीमराज, कुमावत, मोनिका जहांगीर, अनिता कुमारी, रवि कुमार जडेजा, तो ये सब 89.36 है। तो रवि कुमार जी तक हो गए। मंजू सहारन, प्रीति, यहाँ तक 89 पॉइंट जो है वो 36 नंबर हैं। उनके बाद हैं गगनप्रीत, सुमन नागदा, सुमन। तो इस प्रकार से जो है ये विद्यार्थी हैं। तो बहुत अच्छा स्कोर है आप सभी का। इसी प्रकार से जो कंटिन्यू है वो तैयारी करते रहिए। अब किसी का जैसे नाम मान लीजिए इनमें नहीं आया, किसी की रैंक आगे बन रही है, किसी की सौवीं रैंक है, किसी के 200 रैंक बनेगी, किसी के 300 तक, 400, 500, खूब विद्यार्थी हैं इसमें, तो उनमें कोई नंबर इनमें नहीं आ रहा है, तो ऐसे कोई मन में निराश होने की वैसे आवश्यकता नहीं है। निराश तो अब होना ही नहीं है, निराश होने वाला समय है ही नहीं। सत्तर परसेंट से ऊपर जिनका भी जो पेपर है, मैं तो जो आपको ये स्कोर बताता हूँ कि इतने परसेंट से ऊपर आज के पेपर में आपके आने चाहिए थे, आप उसको ध्यान में रखिए कि अच्छा मेरे इतने मिनिमम आ रहे हैं, मेरा सही स्कोर है और मुझे अब इसी प्रकार से तैयारी करते रहना है। ऐसा नहीं है कि अब जैसे आज के पेपर थे और किसी के नंबर ही चालीस परसेंट आ रहे हैं, और आए भी हैं, बहुत से विद्यार्थियों के नंबर आए भी हैं, किसी के चालीस परसेंट भी हैं, पैंतालीस भी हैं, पचास भी हैं, पचपन भी हैं, तो आप उसमें यह देखिए कि आपकी कमी कहाँ रही, आपके क्वेश्चन कहाँ गलत हुए। जब आप पूरा पेपर सोल्व कर लेते हैं, पेपर सबमिट करते हैं, तो उसमें जो आपकी रैंक वगैरह बनी आती है, तो उस पेज को, जो भी वो पेज होता है जिसपे आपकी रैंक वगैरह, कुल कितने विद्यार्थियों में से आपकी कौन सी रैंक, उसको थोड़ा सा और ऊपर की तरफ करेंगे, वहां लिखा आएगा व्यू सॉल्यूशन। उस व्यू सॉल्यूशन पर क्लिक करेंगे तो फिर आपने जो भी क्वेश्चन किए हैं उसमें कौन सा आपका गलत था वो सब उसमें आ जाता है। आप थोड़ा सा देखिए इन चीजों को, बार बार उसको देखिएगा, ये सब चीजें आपको नजर आएगी। सही आंसर है वो भी नजर आ जाएगा और कौन सा आपका गलत था, आपने क्या किया वो भी आपको नजर आएगा। तो सबका बहुत अच्छा प्रदर्शन रह रहा है और काफी मेहनती विद्यार्थी हैं, सभी काफी मेहनत कर रहे हैं। लेकिन जिनके नंबर कम आ रहे हैं तो वो ये देखिएगा कि मेरे अगर चालीस परसेंट अगर इस पेपर में आ रहे हैं तो मेरे क्यों आ रहे हैं। हालांकि जो पिछले पेपर थे वो थोड़े से मुश्किल बहुत ज्यादा थे, लेकिन आज वाला जो पेपर था तो उसमें अब जो पेपर है ये आपको ऐसा लगेगा सरल है, जबकि कोई सरल में पेपर नहीं है ये। जैसे आज का पेपर है, क्योंकि आप पहले जो पेपर आप दे चुके हो शुरू के छह पेपर, और खास करके पांचवा और खास करके सिक्स पेपर जो नंबर वाला था वो थोड़े से हार्ड, इनमें सबसे ज्यादा थोड़ा हार्ड हो गया था वो। तो वो पेपर देखने के बाद में जो उन पेपर से निकल गया, उनमें तो जिसके चालीस परसेंट भी आ गए थे पांचवें छठे में, वो भी बहुत थे।
चालीस परसेंट भी अगर आपके नंबर आ गए थे, अब जैसे आरएस वगैरह की, जैसे आरएस प्री की कट ऑफ़ जाती है तो कई बार कट ऑफ़ जो है वो थर्टी फाइव परसेंट जाती है प्री की, कई बार तीस परसेंट ही जाती है। वो पेपर पर डिपेंड करता है कि पेपर कैसा है। तो उसमें जैसे जिनके फोर्टी परसेंट भी थे पाँचवें और सिक्स पेपर में तो भी बहुत अच्छे नंबर थे वो। आज वाला, अब जो भी आप पेपर अगर करोगे, कभी रीट का दोगे, आपको पेपर ऐसा लगेगा रीट का जैसे बहुत सरल है अब। क्यों? क्योंकि आप उन शुरू के छह पेपर से आप निकल गए तो वैसे पेपर आपको कभी भी रीट में देखने को नहीं मिलेंगे उतने मुश्किल लेवल के। ये तो मेरा जो है, बस मैं मेरे हिसाब से बनाता हूँ पेपर, और मुझे लगता है कि विद्यार्थियों से जितनी ज़्यादा मेहनत करवा सकते हो, करवाओ। जितनी मेहनत आप कर सकते हो, उतनी करो आप। तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए आपकी तैयारी करवा रहे हैं। मुझे आशा है इस बार बहुत विद्यार्थी जो हैं वो सिलेक्ट होंगे इसमें। सभी बहुत मेहनत से पढ़ाई कर रहे हैं, पूरे वीक अच्छे से मेहनत करते हैं और उसके बाद जो है पूरी निष्ठा से जो पेपर देते हैं। तो अब जैसे मैं कह रहा था कि आज वाले पेपर में अगर किसी के 40 परसेंट है, 50 परसेंट है, तो आप ये देखिए कि आपके क्वेश्चन क्यों गलत हुए। निश्चित रूप से आपने पढ़ाई अच्छे से नहीं की होगी तभी गलत हुए, तभी इतने नंबर आए होंगे आज। आज वाले में कम से कम सत्तर परसेंट तो आने चाहिए थे। कोई ऐसा पेपर नहीं था कि आप सत्तर परसेंट नहीं ला पा रहे, यानी पचास में से कम से कम पैंतीस क्वेश्चन तो सही होने चाहिए थे आज आपके। तीस मान लीजिए, तीस तो सही होने ही चाहिए थे। तो आज के वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट जो पेपर है वो होगा तीन जनवरी को फिफ्थ यूनिट का, वो ही सुबह दस बजे और दो बजे। तो उसकी तैयारी कीजिए और उसमें मैटर खूब है जो आपकी फिफ्थ यूनिट है, जिसमें पार्लियामेंट, राष्ट्रपति, इनमें क्वेश्चन खूब बनेंगे। तो और जिन विद्यार्थियों ने ज्वाइन नहीं किया है वो ज्वाइन कर सकते हैं अभी भी। सारे पेपर आपके सामने है, आप पेपर देखिएगा आपका कितना क्या स्कोर रह रहा है। और इसके अलावा जैसे मैंने आपको बताया बाल विकास वाला है वो इकतीस दिसंबर तक कोर्स छह सौ निन्यानवे में है। उसमें वीडियो लेक्चर प्लस नोट्स और प्लस टेस्ट पेपर ये होंगे। और राजस्थान जी के आप सबके ऐड होने वाला है, सभी के ऐड होगा वो, और सारा राजस्थान आएगा आपके। तो अभी नौ सौ निन्यानवे में चल रहा है, आप ले सकते हैं थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक। और जिन विद्यार्थियों ने ऑलरेडी कोर्स ले रखा है राजस्थान जीके का, वो अब उन्होंने साथ साथ सारा मेरे पढ़ लिया है, वो दोबारा सारे वीडियो शुरू से देख डालें। अब अब जो भी वीडियो मैं जितने भी अपलोड कर रखे हैं उसमें लगभग 200 वीडियो अब जो है उसमें कंप्लीट होने वाले हैं। एक सौ पिचानवे छियानवे के आसपास वीडियो हो गए हैं। राजस्थान हिस्ट्री कंप्लीट होगी, राजस्थान Geography कंप्लीट होगी, राजस्थान की जो कला और संस्कृति कंप्लीट हो चुकी है, और राजस्थान की जो पॉलिटी है, राजनीतिक और प्रशासनिक व्यवस्था, वो अभी चल रही है। पॉलिटी कोई बहुत सारी नहीं है उसमें, राजस्थान की पॉलिटी ज्यादा नहीं है। तो आज के वीडियो में इतना ही। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। जय हिंद, जय भारत।